महिसलामों दिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटाइम्स मुम्रा के चांद अगर धूम चौल में करंड के चपेट में दो बच्चियां और एक बकरी आ गई थी अस्थानिये लोगों ने दोनों बच्चियों को किसी तरह से बचा लिया मगर बेजुबान जानवर बकरी ने करंड की चपेट में आने के वज़ा से तड़क तड़क कर दम तोड़ दिया ये घटना कल शाम में पांच से छे बज़े के बीच हुई है सबसे बड़ी बात ये है कि दोनों बच्चियों की जान बच गई है धूम चाल में रास्ते में पानी जमा हुआ था और वही पर पानी का मोटर भी लगा हुआ है इसके अलावा हाली फिलाल में एक इमारत बनी हुई है इसका बिजली का केबल भी यही से जहां जमीन पर पानी जमा हुआ था उसमें करंट उतरा था वही से जमीन के अंदर से केबल गया हुआ है जमीन पर जमा हुए पानी में करंट कैसे आया इसका पता नहीं चल सका है लोगों ने बताया कि जो मोटर लगा है उस मोटर के बगल के पाइप को जब तोड़ा गया तब जाकर पारी में जो करंट उतरा थ था वो करन्ट खत्म हुआ मगर इस जगहां पर कहीं ना कहीं केबल में फॉल्ट है क्योंकि इसी दोरान जो हाल ही में इमारत बनाई गई है उस इमारत में जाने के जो रास्ता है बिल्कुल उससे लगकर पंप रूम बनाया गया है और उसमें बंद पानी के मोटर में सौट सर पाइप से आर्थिंग लिया हूँ उसकी वजह से रास्ते में जमा हुआ पानी में करन्ट उतरा है ऐसा अस्थानिये लोगों का कहना है भले ही इस हाथसे में किसी इनसान की जान ना गई हो मगर सोचिये जरा बकरी की जगहां कोई इनसान होता तो क्या होता बहरहाल अस्थ इस इमारत में जाने वाला बिजली का केबल या फिर और कहां से और किस वजह से रास्ते पर जमा हुआ पानी में करन्ट आया और इस करन्ट में दो बच्चियों को तो अस्थानिये लोगों ने बचा लिया मगर एक बकरी ने दम तोड़ दिया मगर अभी तक करन्ट आने का पता नहीं चल सका है मगर वहीं इलाके में देखा गया है कि बिजली के बॉक्स खुले पड़े हैं और मौत को दावत दे रहे हैं ये बॉक्स देखें जो एक घर से बिलकुल लग कर है कभी भी कोई भी इनसान या जानवर इसकी चपेट में आ सकता है और उसकी जान जा सकती है और अगर किसी की जान गई तो इसका जिम्मेदार कौन होगा तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाड टाइम्स ताजा तकन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना न भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें